दोस्तों आपको आपकी जानकारी खली बता देते हैं कि हमारी प्रिथवी का 31% पानी से भरा हुआ है और किवल 29% में हम मनुष्य और बाकी की जीव रहते हैं। दोस्तों पानी की सबसे चौका दिनी वाली बात ये है कि इसके अंदर कुछ चीजें सालों तक वैसी की वैसी पड़ी रहती हैं। जैसी की मानो सालों पराणी नहीं बलके एकदम फ्रेश हों। जी यहां दोस्तों ना जाने ऐसी कितनी सारी चीजें पानी की अंदर मिली हैं जूकि सालों पहले खोई Χोई थी। तब वो वैसी की वैसी मिली, जैसी वो सालों पहले खोई हुई थी। दोस्तों, जब सालों पहले अरोपलेन नहीं हुआ करते थे, तब लोग एक जगए से दूसरी जगए पानी के जहाज से जाया करते थे। यहां तक कि इनी पानी वाले जहाजों से ही दो देशों के बीच जंग भी लड़ी जाती थी। और ऐसा ही कुछ आज से लगभग 300 साल पहले हुआ था जब स्पेन और बिटिश के बीच लड़ाई हुई थी। पर बिटिशन की जीत हुई थी। दोस्तों आपको बता दें कि उस वक्त इस लड़ाई की बीच स्पेन का सेन हुसेन नाम का एक जहाज पानी में डूग गया था जो कि स्पेन के लिए बहुत ही बड़ा लॉस था। क्योंकि ये कोई ऐसा वैसा जहाज नहीं था बलकि सूने चांदी हीरे जवारातों से भरा हुआ जहाज था। इस अज इतना महंगा खजाना लेकर साउथ अफरीका में स्पेन जा रहा था जिसके बाद इस खोई हुए खजाने को साल 2015 में कोलंबिया ने खोज निकाला। और तो और एक्सपर्ट्स का मानना है कि ये खजाना अब तक का सबसे बड़ा खजाना है जो की पानी के अंदर से मि मिला है मगर दोस्तों इस खजानी को लेकर बहुत बड़ा बवाल चड़ा हुआ है कि जिस जहाज में ये खजाना मिला है वो जहाज और उसके अंदर का खजाना दोनों ही स्पेन के हैं लेकिन इसे ढूंडा कोलंबिया ने अब ऐसे में सवाल ये उड़ता है कि ये खजाना हुआ किसका वैसे दोस्तों सही माइने में इस खजाने के हगदार दोनों ही देश हुए मगर इस बात का एलान अभी तक हो नहीं बाया है कि ये खजाना किसको मिलेगा या दोनों में बटेगा दोस्तों जहाज बानी के अंदर जादा नहीं डूपते हैं और वो बाहर से दि निकारा जा सका जो कि अब पानी के जस्ट ऊपर से दिखाई देता है और जिससे देखने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं दोस्तों आप इस शिप के लिए ऐसा भी कह सकते हैं कि ये कैनड़ा का एक टूरिस्ट अट्रेक्शन है जहां पर हर कोई इसे देखने के लिए जाता है दोस्तों जब रिसर्च आउस पानी के अंदर जाते हैं तो वे इस उमीद से जाते हैं कि उन्हें कोई ना कोई ऐसी चीज जरूर मिलेगी जिसे अभी तक किसी ने खो जा ना हो तो दोस्तों इसलिए हम आपको बता देते हैं कि आप लोगोंने बहुत सारी मुजिय जो कि अंडर वाटर बना हुआ है दोस्तों इस मीजियूम को जाने माने मरीन एक्सपर्ट और डाइवर जेसन डी टाइलर ने बनाया है जिन्होंने अपना पूरा जीवन पानी के अंदर काम करके ही बिताया है दोस्तों आपको ये भी बता दें कि टाइलर ने 300 देना चाहते थे कि हम सभी को एंवामेंट को बचाना होगा जिसके लिए उन्होंने एक खास मटेरियल के मदद से इंसानों की 200 से जाधा मूर्थियां बनाई थी जो कि पानी में गलती नहीं है और ना ही इस से पानी को कोई नुकसान पहुंचता है इतना ही नहीं एक और भ पांच हजार साल पुराना है मगर हां इस शहर का नाम अभी तक कोई नहीं पता लगा सका आर्केलोजिक डिपार्टमेंट की माने तो ये शहर काफी पुराना और अमीर भी था मगर भूकम पानी के वज़े से ये पानी में डूब गया मगर हां आप भरोजा नहीं करेंगे क ये शहर अभी तक well preserved है इतना ही नहीं ये शहर के design को अगर आप अच्छे से देखते हैं तो आपको देखने को मिलेगा कि इसे काफी अच्छे से design भी किया गया था चुकि एकदम modern शहरों की जैसा दिखाई देता है इस शहर में आप roads और दो मंजिलों के घरों को भी देख स जाती है या कहीं समद्र का लेवल बढ़ जाता है तो वो जगह पूरी की पूरी डूप जाती है मगर दोस्तों मैक्सिको में एक cathedral है जो की 500 साल पुराना है लोगों की भीड लगने लगी क्योंकि इस cathedral का कुछ छिपा हुआ हिस्सा भी भी पानी के अंदर है और इसके अंदर जाने के लिए लोगों को बोट का सहारा लेना पड़ता है तो दोस्तों आपको ये जानकारी कैसे लगी हमें नीचे कॉमेंट बॉक्स में जरूर है तो इसे लाइक और शेर जरूर करें साथ ही साथ यूट्यूब चैनल एंट्रा पैंट्रा को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूलें देखने के लिए शुक्रिया